बेटा इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं टॉपिक को। हेडिंग में लिख रहा हूं पोस्ट फर्टिलाइजेशन पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स। ध्यान से समझिएगा बेटा, पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट वो इवेंट हैं जो फर्टिलाइजेशन होने के बाद होते हैं। तो मेनली हमें यहां पे चार इवेंट्स की बात करनी है। वो चारों इवेंट्स क्या होने वाले हैं तो एक एक करके हम बात कर लेते हैं। सबसे पहला इवेंट जो यहां पे होगा वो जो प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल थी, जिसके अंदर प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस था जो कि ट्रिप्लॉइड बना था, ट्रिपल फ्यूजन का प्रोडक्ट, वो प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल डिवाइड करके एंडोस्पर्म की फॉर्मेशन कराएगी। क्या करेगी? एंडोस्पर्म की फॉर्मेशन कराएगी। और दूसरा काम यहां पे क्या होगा, जो जाइगोट माइक्रोपाइलर एंड की तरफ बना था वो जाइगोट एम्ब्रियो की फॉर्मेशन कराएगा या एम्ब्रियोजेनी होगी, या एम्ब्रियोजेनी होगी। नेक्स्ट काम होगा यहां पे क्या? नेक्स्ट काम, जो फर्टिलाइज्ड ओव्यूल था वो सीड की फॉर्मेशन करा देगा, वो सीड की फॉर्मेशन करा देगा। एंड सबसे लास्ट प्रोसेस होगा क्या, जो फर्टिलाइज्ड ओवरी थी, फर्टिलाइज्ड ओवरी ना कह के राइपेंड ओवरी कहना ज्यादा सूटेबल होगा यहां पे, जो फर्टिलाइज्ड ओव्यूल को कंटेन करके रखती है, तो वो राइपेंड ओवरी आगे चल के फ्रूट की फॉर्मेशन करा देगी। तो हम लोग इन चारों इवेंट्स के बारे में एक एक करके बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट कैसे होता है। तो मेरी बात को बहुत ध्यान से समझिएगा। मैंने कहा कि जो एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट है वो सबसे पहला प्रोसेस है। तो एंडोस्पर्म ही क्यों पहले बन रहा है? जाइगोट की फॉर्मेशन या एम्ब्रियो की फॉर्मेशन जो जाइगोट से होने वाली थी वो पहले क्यों नहीं हो जाती? तो इसका रीजन ये है कि एम्ब्रियो के डेवलपमेंट के लिए जो न्यूट्रिशन चाहिए होगा वो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगा ये एंडोस्पर्म। तो एंडोस्पर्म अगर पहले नहीं बना तो न्यूट्रिशन एम्ब्रियो जेनी के अंदर या एम्ब्रियो डेवलपमेंट के अंदर न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने वाला कोई नहीं रहेगा। इसीलिए सबसे पहला इवेंट जो पोस्ट FIRTILIZATION होता है वो हमारा एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट होना है। तो इसीलिए बोला जाता है कि endosperm development happen prior to embryo development, ठीक है। या आप कह सकते हो कि endosperm development, endosperm development precedes embryo development, ठीक है। मेरी बात आपको समझ में आ रही होगी। तो आइए एक एक करके इसकी बात कर लेते हैं। तो यहां पे सबसे पहला इवेंट मैं बता रहा हूं, endosperm, endosperm development, endosperm development. और मैं इसमें सबसे पहला पॉइंट बोल रहा हूं क्या, कि endosperm development occurs prior to embryo development. Embryo के डेवलपमेंट से पहले एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट होगा। क्यों? क्योंकि यही एंडोस्पर्म क्या करेगा, प्रोवाइड करेगा न्यूट्रिशन को डेवलपिंग EMBRYO के लिए। डेवलपिंग EMBRYO के लिए न्यूट्रिशन को प्रोवाइड करने का काम यही एंडोस्पर्म करता है। अब अगली बात ध्यान से सुनना, अब अगली बात ध्यान से सुनिएगा। यहां पे क्या होता है, जो प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल थी वो primary endosperm cell continuously divide करती है और डिवाइड करके एक ट्रिप्लॉइड एंडोस्पर्मस टिश्यू की फॉर्मेशन कराती है। और ये एंडोस्पर्मस टिश्यू लगातार डिवाइड करेगा। कैसे? देखिए, ये प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल है, ये प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल है। इस प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल के अंदर सबसे पहले क्या होगा, जो इस प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल का न्यूक्लियस था, जिसे मैं प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस कह रहा था, वो प्राइमरी एंडोस्पर्मस न्यूक्लियस बहुत सारे डिवीजन करेगा और यहां पे, यहां पे बहुत सारे फ्री न्यूक्लियाई इकट्ठे हो जाएंगे। तो ऐसे, ऐसा एंडोस्पर्म जिसमें बहुत सारे न्यूक्लियस यहां पे इकट्ठे हो गए हों, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म कहते हैं। और इस फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म में क्या होगा, केवल न्यूक्लियसेस होते हैं, यहाँ पे कोई भी सेल वॉल की फॉर्मेशन नहीं होती, यहाँ पे कोई भी सेल वॉल की फॉर्मेशन नहीं होती। और आगे चल के क्या होगा, ध्यान से समझना मेरी बात को, आगे चल के क्या होगा, ये जो बहुत सारे न्यूक्लियस थे इनमें से कुछ के पास में लेटर ऑन सेल वॉल की फॉर्मेशन हो जाती है, और ऐसा एंडोस्पर्म जिसमें सेल वॉल की फॉर्मेशन हो जाती हो उसे हम सेलुलर एंडोस्पर्म कहते हैं, उसे हम सेलुलर एंडोस्पर्म कहते हैं, जहां पे सेल वॉल की फॉर्मेशन हो जाए, जहां पे सेल वॉल की फॉर्मेशन हो जाती हो उसे हम सेलुलर एंडोस्पर्म कहते हैं। और अगली बात को मेरी ध्यान से सुनिएगा, आपकी एनसीईआरटी के अंदर एक एग्जाम्पल दिया हुआ है इन्होंने कोकोनट का, ठीक है। कोकोनट के अंदर इन्होंने बताया हुआ है कि कोकोनट में जो टेंडर कोकोनट वाटर होता है, मतलब कहने का ये है कि ये कोकोनट का बाहर वाला शेल है और इसके अंदर यहाँ पे इसका व्हाइट कलर का कर्नल भरा हुआ है जो इसका सेलुलर सेलुलर एंडोस्पर्म है जिसे खाया जा सकता है। और इसके अंदर यहाँ पे बहुत सारा फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म भरा होता है। जो इसका कोकोनट वाटर है वो इसका क्या होता है, फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म होता है। तो टेंडर कोकोनट वाटर में क्या बताया गया है, जो इसमें बीचों बीच वाटर भरा होगा वो थाउजेंड्स ऑफ न्यूक्लियाई से मिलके बना हुआ है, मतलब वो आपका फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म है। तो बीच में जो टेंडर कोकोनट वाटर होगा बेटा, वो टेंडर कोकोनट वाटर क्या है, वो एक फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म है, वो एक फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म है। और जो बाहर वाला व्हाइट कर्नल वाला पार्ट है जो एडिबल होता है, जो इसका एडिबल पार्ट है वो इसका क्या है, व्हाइट कर्नल वाला पार्ट है, वो बेसिकली क्या है, सेलुलर एंडोस्पर्म है। वो बेसिकली क्या है, सेलुलर एंडोस्पर्म है जिसे हम खाते हैं, ठीक है। अब हमने क्या किया हुआ है, सीड्स को दो कैटेगरी में बांटा हुआ है ऑन द बेसिस कि अगर एम्ब्रियो के डेवलपमेंट के दौरान सारे के सारे एंडोस्पर्म को कंज्यूम कर लिया गया या सारे के सारे एंडोस्पर्म में से कुछ एंडोस्पर्म वहां पे रिटेन कर जाए, तो हमने उन सीड्स को दो कैटेगरी में बांट दिया एंडोस्पर्म के बेसिस पे, वो होते हैं हमारे एंडोस्पर्मस और नॉन एंडोस्पर्मस सीड। तो आइए बात कर लेते हैं उनके बारे में। क्या मैं बोल रहा हूं हमने सीड को एंडोस्पर्म के बेसिस पे दो कैटेगरी में बांट दिया है। सबसे पहली कैटेगरी को मैं लिख रहा हूं non endospermous seed, non endospermous seed, और दूसरी वाली कैटेगरी होती है जिसे मैं कहूंगा एंडोस्पर्मस सीड, एंडोस्पर्मस सीड। और एंडोस्पर्मस सीड के दूसरा नाम और भी होता है जिन्हें हम एल्ब्यूमिनस नाम से भी जानते हैं, और नॉन एंडोस्पर्मस का दूसरा नाम होता है जिसे हम एक्स एल्ब्यूमिनस भी कह देते हैं, एक्स एल्ब्यूमिनस भी कह देते हैं। आइए जान लेते हैं कि इनमें बेसिक डिफरेंस क्या है। देखिए बेसिक डिफरेंस आएगा किसके बेसिस पे। यहां पे अगर उस सीड के अंदर EMBRYO DEVELOPMENT के दौरान, EMBRYO DEVELOPMENT के दौरान सारा का सारा एंडोस्पर्म कंज्यूम कर लिया जाए इस एम्ब्रियो द्वारा, मैं क्या कह रहा हूं, यहां पे एंडोस्पर्म को कंप्लीटली, कंप्लीटली कंज्यूम कर लिया जाए तो वहां पे थोड़ा बहुत भी रेसिडुअल एंडोस्पर्म नहीं बचेगा। तो यहां पे नो रेसिडुअल एंडोस्पर्म परसिस्ट, यहां पे थोड़ा बहुत भी रेसिडुअल एंडोस्पर्म बचेगा नहीं, या आप परसिस्ट की जगह टर्म यूज कर सकते हैं रिटेन्ड। तो थोड़ा बहुत भी रेसिडुअल एंडोस्पर्म रिटेन नहीं करेगा। ऐसे सीड्स को हम नॉन एल्ब्यूमिनस या नॉन एंडोस्पर्मस सीड कह देते हैं। और ऐसे सीड्स कौन होते हैं? जनरली बेटा डाइकॉट्स ऐसे सीड्स होते हैं। और आपकी एनसीईआरटी में एग्जाम्पल दिया हुआ है इन्होंने पी, ग्राउंडनट और बीन्स, और बीन्स, ये तीन आपके एग्जाम्पल दिए हुए हैं एंडोस्पर्मस सीड के अंदर। और दूसरी कैटेगरी है यहाँ पे, अ, एंडोस्पर्मस सीड की, जिसमें क्या होगा, जिसमें एंडोस्पर्म को कंप्लीटली यूटिलाइज ना किया जाए, वहां पे थोड़ा बहुत एंडोस्पर्म क्या हो जाए, रिटेन्ड रह जाए, बच जाए, रेसिडुअल बच जाए। तो ऐसे सीड्स जिसमें थोड़ा बहुत भी एंडोस्पर्म बच जाता है, रेसिडुअल बच जाता है, उनको हम क्या कहते हैं, एंडोस्पर्मस या एल्ब्यूमिनस सीड कहते हैं। तो यहां पे क्या होगा, यहां पे EMBRYO DEVELOPMENT, यहां पे EMBRYO DEVELOPMENT के दौरान क्या होगा, एंडोस्पर्म को कंप्लीटली कंज्यूम ना किया जाए, कंप्लीटली कंज्यूम ना किया जाए। और यहां पे क्या हो, यहां पे रेसिडुअल एंडोस्पर्म रिटेन्ड रहे, रिटेन्ड रहे, तो उसे हम एंडोस्पर्मस या एल्ब्यूमिनस सीड कहते हैं। एग्जाम्पल है इसका क्या, ज्यादातर मोनोकॉट सीड इसके एग्जाम्पल होते हैं, जैसे wheat, maize, barley, coconut, castor, castor एक डाइकॉट है, और सनफ्लावर, और सनफ्लावर। तो ये तो रही बात आपकी सीड्स को कैटेगराइज करने की एंडोस्पर्म के बेसिस पे। अब अगला प्रोसेस हम लोग जो पढ़ने वाले हैं, अब अगला जो प्रोसेस हम पढ़ने वाले हैं वो है आपका EMBRYO DEVELOPMENT, जो दूसरा इवेंट था वो है आपका EMBRYO DEVELOPMENT। तो मेरी बात को ध्यान से समझिएगा। देखिए, ओव्यूल के अंदर जो फर्टिलाइजेशन हुआ था वो किस तरफ हुआ था? माइक्रोपाइलर एंड की तरफ हुआ था। तो फर्टिलाइजेशन अगर माइक्रोपाइलर एंड की तरफ हुआ है तो जाइगोट की फॉर्मेशन भी माइक्रोपाइलर एंड की तरफ ही हुई होगी, और अगर जाइगोट की फॉर्मेशन माइक्रोपाइलर एंड की तरफ हुई है तो EMBRYO का डेवलपमेंट भी माइक्रोपाइलर एंड की तरफ ही होगा। तो सबसे पहला पॉइंट यही है कि यहाँ पे, यहाँ पे जो EMBRYO का डेवलपमेंट होता है, जो EMBRYO का डेवलपमेंट होता है वो होगा माइक्रोपाइलर एंड की तरफ, वो होगा माइक्रोपाइलर एंड की तरफ। अब यहाँ पे जो जाइगोट था, वन सेल्ड जाइगोट था, एक सिंगल सेल का बना हुआ जाइगोट था, ये जाइगोट क्या करेगा? ये जाइगोट डिवीजन करेगा और दो सेल की फॉर्मेशन कराता है, जिसमें से ऊपर वाली सेल को मैं कह रहा हूँ एपिकल सेल या सस्पेंसर सेल, एपिकल सेल या सस्पेंसर सेल, और नीचे वाली सेल को कह रहा हूँ मैं बेसल सेल, बेसल सेल या आपका एम्ब्रियोनल सेल या एम्ब्रियोनल सेल। तो शुरुआत में क्या होता है, जो एपिकल सेल होती है, जो एपिकल सेल होती है ये बेसिकली क्या करती है, 8 से 10 बार ट्रांसवर्स डिवीजन करती है, 8 टू 10 टाइम ट्रांसवर्स डिवीजन ये करती है और एक सस्पेंसर नाम के पार्ट की फॉर्मेशन करा देती है। तो आइए यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे अभी बेसल सेल में कोई डिवीजन नहीं हुआ, यहाँ पे बेसल सेल में कोई डिवीजन नहीं हुआ, बेसल सेल अपनी एज it is वैसे ही बनी हुई है, लेकिन जो ऊपर वाली एपिकल सेल थी उसने 8 से 10 बार क्या किए, ट्रांसवर्स डिवीजन किए, और ट्रांसवर्स डिवीजन करने के बाद में एक पार्ट को बनाया जिसे मैं कह रहा हूँ सस्पेंसर। अब इस सस्पेंसर का काम क्या होगा, तो बेटा सस्पेंसर इस एम्ब्रियो को होल्ड करके रखता है उस सीड के उस हिस्से में जहाँ पे एंडोस्पर्म मौजूद होता हो, ताकि इस एम्ब्रियोनल सेल को प्रॉपरली न्यूट्रिशन मिल पाए। तो मैं यहाँ पे सस्पेंसर का काम क्या लिख रहा हूँ, मैं यहाँ पे सस्पेंसर का काम लिख रहा हूँ, it hold the embryo in that part where endosperm is present, जहाँ पे एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है। और इस स्टेज को हम लोग कहते हैं प्रो एम्ब्रियो स्टेज। इस स्टेज को हम लोग नाम देते हैं प्रो एम्ब्रियो स्टेज। अब क्या होगा, ये जो प्रो एम्ब्रियो स्टेज है इसके बाद में ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, प्रो एम्ब्रियो स्टेज के बाद में ये जो बेसल सेल थी ये फर्दर डिवाइड करेगी और एक शेप ले लेती है, बिल्कुल वो सर्कुलर हो जाती है, और उस स्टेज को हम लोग कहते हैं क्या, ग्लोबुलर स्टेज। उस स्टेज को हम लोग क्या नाम देंगे, उस स्टेज को हम ग्लोबुलर स्टेज कहेंगे। और ग्लोबुलर स्टेज आने के बाद में ये नीचे वाली एम्ब्रियोनल सेल फर्दर डिवाइड करती है, और डिवाइड करने के बाद में ध्यान से समझिएगा, डिवाइड करने के बाद में एक और शेप लेती है जिसे हम हार्ट शेप कहते हैं। जिसे हम क्या कहेंगे, जिसे हम हार्ट शेप कहेंगे। तो यहाँ पे अब जो तीसरी स्टेज आई है इसे मैं कह रहा हूँ हार्ट शेप स्टेज, जिसे हम कह रहे हैं हार्ट शेप स्टेज। और हार्ट शेप स्टेज आने के बाद में फाइनली क्या होगा, ध्यान से समझिएगा, हार्ट शेप स्टेज आने के बाद में फाइनली क्या होगा, यहाँ पे एक मैच्योर एम्ब्रियो वाली स्टेज आ जाएगी। यहाँ पे मैच्योर एम्ब्रियो वाली स्टेज आ जाएगी, और इस मैच्योर एम्ब्रियो में दोनों कॉटिलिडॉन एज वेल एज आपका प्लूम्यूल और रेडिकल जो आगे चल के रूट और शूट की फॉर्मेशन कराएगा उसकी फॉर्मेशन हो जाती है। तो यहाँ पे ये तो रहा पार्ट सस्पेंसर का, ये तो रहा पार्ट सस्पेंसर का, ये वाला हिस्सा बन जाएगा रेडिकल। ये रेडिकल आगे चल के क्या करेगा, रूट की फॉर्मेशन कराएगा। यहाँ पे जो पार्ट मौजूद होगा वो होगा क्या, प्लूम्यूल।
प्लूम्यूल जो आगे चल के क्या करेगा, शूट की फॉर्मेशन कराएगा। और ये दोनों क्या होंगे, इसके कॉटिलिडॉन होंगे। ये दोनों क्या होंगे, इसके कॉटिलिडॉन होंगे। और, और इस स्टेज को हम लोग क्या कहेंगे, इस स्टेज को कहेंगे हम मैच्योर एम्ब्रियो स्टेज। इसे हम क्या कहेंगे, इसे कहेंगे हम मैच्योर एम्ब्रियो स्टेज। ठीक है जी, मैच्योर एम्ब्रियो स्टेज। तो यहाँ पे ध्यान से समझिएगा क्या होगा। यहाँ पे सबसे पहले क्या था, यहाँ सबसे पहले जाइगोट था। जाइगोट ने डिवाइड करा, दो सेल स्टेज आई। दो सेल स्टेज के बाद में हमारी प्रो एम्ब्रियो स्टेज आई। इस सीक्वेंस को आपको याद रखना पड़ेगा। प्रो एम्ब्रियो स्टेज आने के बाद में ग्लोबुलर शेप स्टेज आई, ठीक है, ग्लोबुलर शेप स्टेज आई। ग्लोबुलर शेप, शेप स्टेज आने के बाद में क्या हुआ, हार्ट शेप स्टेज आई, हार्ट शेप स्टेज आई। और हार्ट शेप स्टेज आने के बाद में आपका एक मैच्योर एम्ब्रियो स्टेज आई, एक मैच्योर एम्ब्रियो, एम्ब्रियो स्टेज आ गई। तो ये तो रही बात इसकी, आपके एम्ब्रियोजेनी की। और ध्यान से सुनना, जो अर्ली एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है, जो अर्ली एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होगा, उस अर्ली एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट को हम क्या कहते हैं, उस प्रोसेस को हम एम्ब्रियोजेनी कहते हैं। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं बेटा, एम्ब्रियोजेनी कहते हैं। तो ये एक इवेंट था। और याद रखिएगा, ये जो एम्ब्रियोजेनी है वो लगभग मोर ओवर सिमिलर होती है, मोर ओवर सिमिलर होती है। किस किस के अंदर सिमिलर होती है, मोनोकॉट्स और डाइकॉट्स दोनों में लगभग सिमिलर होती है। मोनोकॉट और डाइकॉट इन दोनों के अंदर लगभग सिमिलर होती है। लेकिन इन दोनों का स्ट्रक्चर, मोनोकॉट का और डाइकॉट का जो स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल अलग हो सकता है। तो आइए अब बात कर लेते हैं हम लोग स्ट्रक्चर ऑफ एम्ब्रियो की, जो हम पढ़ने वाले हैं, जो हम पढ़ने वाले हैं मोनोकॉट और डाइकॉट दोनों के लिए अलग-अलग। जो जो हम पढ़ने वाले हैं मोनोकॉट और डाइकॉट दोनों के लिए अलग-अलग। तो ध्यान से समझिएगा। देखिए स्ट्रक्चर ऑफ एम्ब्रियो में एक तरफ मैं बनाऊंगा डाइकॉट एम्ब्रियो के बारे में या डाइकॉट एम्ब्रियो का स्ट्रक्चर, और दूसरी तरफ बनाऊंगा मैं मोनोकॉट एम्ब्रियो का स्ट्रक्चर, मोनोकॉट एम्ब्रियो का स्ट्रक्चर। तो मेरी बात को ध्यान से समझते रहिएगा। देखिए डाइकॉट के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, डाइकॉट के अंदर आपको एक एम्ब्रियोनल एक्सिस मिलेगा। उस एम्ब्रियोनल एक्सिस के अलावा आपको दो कॉटिलिडॉन मिलेंगे, ठीक है। उस एम्ब्रियोनल एक्सिस के अलावा आपको दो कॉटिलिडॉन मिलेंगे। और ध्यान से समझते रहिएगा, इस स्ट्रक्चर को मैं फिर से डेवलप कर दे रहा हूं, ठीक है, फिर से ड्रॉ करके दिखा दे रहा हूं, थोड़ा बेटर बनाएंगे डायग्राम।
और आपको भी ये डायग्राम बनाने होंगे साथ में, तो ध्यान से समझिएगा। देखिए ये डाइकॉट EMBRYO है, इस डाइकॉट EMBRYO में ये जो हिस्सा है, ये पूरा का पूरा पार्ट, ये हमारा क्या है, एम्ब्रियोनल एक्सिस है। इस एम्ब्रियोनल एक्सिस को टर्मिनेट करा जाता है किस पार्ट से, इस वाले पार्ट से, जिसे मैं क्या कह रहा हूँ, प्लूम्यूल कह रहा हूँ। ठीक है, तो प्लूम्यूल यहाँ पे है जो आगे चल के क्या बनाएगा, शूट। तो रेडिकल यहाँ पे होना चाहिए जो आगे चल के क्या बनाएगा, रूट। और रेडिकल को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे क्या होनी चाहिए, रूट कैप होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, रूट कैप होनी चाहिए। ठीक है, और जो लेवल ऑफ कॉटिलेडॉन, जो लेवल ऑफ कॉटिलेडॉन, कॉटिलेडॉन कहाँ है, ये दोनों कॉटिलेडॉन है, ये दोनों कॉटिलेडॉन है। डाइकॉट्स में जनरली क्या होता है बेटा, डाइकॉट्स में मेनली लेग्यूम्स में जो कॉटिलेडॉन होते हैं वो थिक और स्वॉलन होते हैं, स्वॉलन होते हैं। क्यों स्वॉलन होते हैं? क्योंकि वो एंडोस्पर्म को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, जिसकी वजह से वो थोड़े से फूल जाते हैं। मैं क्या बोल रहा हूं कि डाइकॉट्स में मेनली लेग्यूम के अंदर, मेनली लेग्यूम के अंदर क्या होते हैं, जो कॉटिलेडॉन होते हैं वो बेसिकली थिक और स्वॉलन होते हैं, थिक और स्वॉलन होते हैं। क्यों? क्यों? क्योंकि इनके अंदर रिजर्व फूड भरा होता है, क्योंकि इनके अंदर क्या होता है, रिजर्व फूड मटेरियल भरा होता है। और ये क्या कर लेते हैं, ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं किसको, ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं एंडोस्पर्म को, ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं किसको, एंडोस्पर्म को। ठीक है, और मैंने क्या बोला, लेवल ऑफ कॉटिलेडॉन, मतलब कॉटिलेडॉन का लेवल कहाँ था, ये देखो यहाँ पे कॉटिलेडॉन का लेवल था। तो कॉटिलेडॉन के लेवल से नीचे वाला हिस्सा हमारा क्या कहलाएगा, हाइपोकोटाइल कहलाएगा। क्या कहलाएगा, हाइपोकोटाइल कहलाएगा। और इससे ऊपर जो पार्ट होगा उसे हम क्या कहेंगे, एपिकोटाइल नाम देंगे। उसे हम क्या नाम देंगे, एपिकोटाइल कहेंगे। मतलब किसी डाइकॉट सीड को अगर आप देखो तो ये डाइकॉट सीड का सीड कोट बना दिया, तो उसके अंदर ये जो EMBRYO है वो कैसे मौजूद होता है, वो EMBRYO इस तरीके से मौजूद होगा। ठीक है, तो बेसिकली जब सीड कोट टूटता है तो ये EMBRYO कैसे खुलेगा, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। तो ये दोनों कॉटिलेडॉन ऐसे करके धीरे-धीरे ऊपर की तरफ आना शुरू करते हैं। ठीक है, थोड़े टाइम बाद ये दोनों इस तरीके से ऊपर आ जाएंगे कॉटिलेडॉन। अब ये देखो, ये नीचे वाला हिस्सा मैंने क्या बोला, रेडिकल है, तो यहाँ से क्या है, रूट निकलनी शुरू हो जाएगी। फिर ये रूट हेयर्स निकल गए। ये कॉटिलेडॉन के बीच में क्या था, इसके बीचों बीच प्लूम्यूल था, तो यहाँ से सीडलिंग या स्टेम निकलनी शुरू हो जाएगी। और ये कॉटिलेडॉन के अंदर जो रिजर्व फूड मटेरियल था वो कहाँ यूज हो जाएगा, इस सीडलिंग के डेवलपमेंट में। और जब ये पूरा प्लांट डेवलप हो जाएगा और ये फोटोसिंथेसिस करने लायक हो जाएगा तो ये कॉटिलिडॉन क्या हो जाएंगे, फॉल ऑफ हो जाएंगे, ये, ये नीचे गिर जाएंगे, ये नीचे गिर जाएंगे। मेरी बात आपको समझ में आ रही होगी। मैंने क्या बोला, सीड के अंदर देखो ये ऐसे थे, फिर धीरे धीरे ये ऊपर की तरफ उठने शुरू हुए, यहाँ से दोनों कॉटिलिडॉन ऐसे ऊपर हुए, फिर ये जब ऊपर आ गए तो यहाँ पे प्लूम्यूल ऊपर हुआ, यहाँ से सीडलिंग निकल गई, ठीक है, पूरा एक नया प्लांट बना, नीचे से रूट बन गई रेडिकल वाले पार्ट से, प्लूम्यूल शूट बना रहा है, और इस तरीके से सीड का डेवलपमेंट हो जाता है, ठीक है, या सीड का जर्मिनेशन हो जाता है डाइकॉट सीड के अंदर। और अगली बात यहाँ पे क्या कही गई है, मोनोकॉट EMBRYO के अंदर, ध्यान से सुनते रहना मेरी बात, मोनोकॉट EMBRYO के अंदर एक सिंगल कॉटिलिडॉन होता है, एक सिंगल कॉटिलिडॉन होता है। तो ये जो इकलौता कॉटिलिडॉन है ग्रासेस के अंदर, ग्रासेस के अंदर इस इकलौते कॉटिलिडॉन को हम लोग क्या नाम देते हैं, इसे हम स्क्यूटेलम नाम देते हैं, ठीक है। इस इकलौते कॉटिलिडॉन को ग्रासेस के अंदर हम लोग क्या कहते हैं, स्क्यूटेलम कहते हैं। मतलब स्क्यूटेलम और स्क्यूटेलम और कॉटिलिडॉन एक ही चीज है, बस नाम अलग-अलग है। स्क्यूटेलम और कॉटिलिडॉन दोनों एक ही चीज है, बस नाम इनका अलग-अलग होता है। तो मेरी बात को ध्यान से समझिएगा। यहां पे इस मोनोकॉट EMBRYO का स्ट्रक्चर कैसा होगा, तो ये इकलौता इसका स्क्यूटेलम है और इसके अंदर आपको और क्या-क्या स्ट्रक्चर देखने के लिए मिलते हैं, उन स्ट्रक्चर्स को मैं यहाँ पे बना रहा हूं। तो ध्यान से समझते रहना, और जैसा डायग्राम मैं बना रहा हूं ऐसा ही डायग्राम आपको भी ड्रॉ करना होगा अपनी कॉपी के अंदर, ठीक है। अब यहां पे भी प्लूम्यूल और रेडिकल होंगे, एक शूट बनाएगा एक रूट बनाएगा। तो सबसे पहले इसका इकलौता कॉटिलिडॉन कहां पे था, तो इसका जो इकलौता कॉटिलिडॉन था बेटा वो स्क्यूटेलम था, और वो स्क्यूटेलम कहां पे मौजूद था तो उसे भी मैं आपको एक सेकंड में बता रहा हूं, इसे बस हल्का सा ड्रॉ कर दूं। तो देखिए ये जो पूरा हिस्सा है, ये ऊपर वाला, ये पूरा इसका क्या है, ये इसका स्क्यूटेलम वाला पार्ट है जो इसका इकलौता कॉटिलिडॉन होगा, ठीक है। और यहां पे ये वाला जो हिस्सा है ये इसकी शूट टिप है, ये इसकी शूट टिप है, या आप इसे प्लूम्यूल कह लीजिए, या आप इसे प्लूम्यूल कह लीजिए। और इस शूट टिप के ऊपर जो आपको ये कोनिकल शेप होलोफोलियर स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, इस होलोफोलियर स्ट्रक्चर को हम लोग कोलियोप्टाइल कहते हैं। मैं क्या कह रहा हूं, इस शूट टिप के ऊपर जो हॉलो फोलियर स्ट्रक्चर है, उस होलो फोलियर स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, उसे हम कोलियोप्टाइल कहते हैं, जो क्या काम करता है, इस शूट टिप को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। और किस शेप का है, तो बेटा ये कोनिकल शेप का होता है। कैसा होता है, कोनिकल शेप का होता है। ध्यान से समझिएगा। और नीचे की तरफ ये जो हिस्सा है ये बेसिकली क्या होता है, रेडिकल होता है। और इस रेडिकल को प्रोटेक्ट कौन करेगा, इस रेडिकल को प्रोटेक्ट करती है बेटा आपकी रूट कैप। और रेडिकल और रूट कैप को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे मास ऑफ डिफरेंशिएटेड टिश्यू होता है, जिसे हम कोलियोराइजा कहते हैं। जैसे कोलियोप्टाइल इसे प्रोटेक्ट कर रही थी, कोलियोराइजा इन दोनों पार्ट को प्रोटेक्ट करने का काम करेगी, इनको प्रोटेक्ट करने का काम करेगी। और ये जो फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, इस स्ट्रक्चर को हम एपीब्लास्ट कहते हैं, इसे हम एपीब्लास्ट कहते हैं। और ये जो एपीब्लास्ट है ये बेसिकली क्या है, ये दूसरा कॉटिलिडॉन है जो कंप्लीटली डीजनरेट नहीं हो पाया है। मैं क्या कह रहा हूं, एक कॉटिलिडॉन ये रहा, दूसरा कॉटिलिडॉन इस डीजनरेटेड स्ट्रक्चर की फॉर्म में है, जिसे मैंने क्या नाम दिया है, एपीब्लास्ट नाम दिया है। तो this is what, this is remnant, this is remnant of second cotyledon, this is remnant of second cotyledon, दूसरे कॉटिलिडॉन का रेमिनांट है ये स्ट्रक्चर, जिसे मैं क्या नाम दे रहा हूं, एपीब्लास्ट कह रहा हूं। और देखिए इस स्क्यूटलम के लेवल से ऊपर जो भी हिस्सा होगा वो सब क्या बन जाएगा, एपिकोटाइल, एपिकोटाइल। और इस स्क्यूटलम के लेवल से नीचे जो हिस्सा होगा उसे हम लोग क्या कहेंगे, उसे हम लोग नाम दे देंगे हाइपोकोटाइल, उसे हम नाम देंगे क्या, हाइपोकोटाइल। तो ये तो रहा स्ट्रक्चर किसका, मोनोकॉट एम्ब्रियो का, जिसमें क्या क्या पार्ट पड़े, स्क्यूटलम पड़ा जो इसका इकलौता कॉटिलिडॉन था, इसकी शूट टिप या प्लूम्यूल पड़ा जिसको होलोफोलियर स्ट्रक्चर या आपका conical shape structure coleoptile protect कर रहा था। फिर नीचे वाला पार्ट है इसका रेडिकल, रेडिकल को प्रोटेक्ट कर रही है रूट कैप, और इन दोनों को प्रोटेक्ट कर रहा है क्या, undifferentiated mass of cell that is known as coleorhiza. और ये वाला पार्ट इसका एपिब्लास्ट है, एपिब्लास्ट इसका दूसरा कॉटिलिडन होता है जो कंप्लीटली डिजनरेट नहीं हो पाया है। तो मेरी बात आपको ध्यान से समझ में आ गई होगी। बेटा हम लोग बात कर रहे थे, हम लोग बात कर रहे थे पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट के बारे में। तो मैंने आपको बताया था चार तरीके के इवेंट्स होते हैं। सबसे पहला इवेंट यहाँ पे क्या होगा, एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट। दूसरा इवेंट यहाँ पे क्या होगा, एम्ब्रियो का डेवलपमेंट। तीसरा इवेंट क्या होगा, ओव्यूल से सीड का डेवलपमेंट। और चौथा इवेंट होगा ओवरी से फ्रूट का डेवलपमेंट। ये चार इवेंट्स थे। तो इसमें से हमने क्या किया था, सबसे पहला इवेंट पढ़ा था एम्ब्रियो के डेवलपमेंट से पहले, जिसे एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट कहा गया था। तो यहाँ पे क्या हुआ था, प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल ने लगातार डिवाइड करके ट्रिप्लॉइड एंडोस्पर्म टिश्यू की फॉर्मेशन कराई और वो एंडोस्पर्म सेल फिल्ड होती है किससे, रिजर्व फूड मटेरियल के साथ में, और इसीलिए इन्हें यूज किया जाता है क्या करने के लिए, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने के लिए किसी डेवलपिंग EMBRYO को। और बेटा कॉमन एंडोस्पर्म डेवलपमेंट में जो प्राइमरी एंडोस्पर्म था वो लगातार सक्सेसिव न्यूक्लियर डिवीजन करता है और वहां पे बहुत सारे फ्री न्यूक्लियाई बन जाते हैं, उस स्टेज को हम फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म कह देते हैं। और नंबर ऑफ फ्री न्यूक्लियाई बेटा अलग-अलग स्पीशीज में वेरी कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि एंडोस्पर्म सेलुलर भी हो जाता है अगर उसके चारों तरफ सेल वॉल की फॉर्मेशन हो जाए तो। और टेंडर कोकोनट वाटर के अंदर जो फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म है, ध्यान से सुनिएगा, टेंडर कोकोनट वाटर जो होता है या कोकोनट के अंदर जो वाटर भरा होता है वो उसका फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म होता है जिसमें थाउजेंड्स ऑफ न्यूक्लियाई होते हैं और उसको जो सराउंड करने वाला व्हाइट कर्नल है वो बेसिकली क्या होगा बेटा, वो उसका सेलुलर एंडोस्पर्म होता है, वो उसका सेलुलर एंडोस्पर्म होता है। और आगे की बात हमने क्या की थी, EMBRYO के डेवलपमेंट के बारे में पढ़ा था। तो EMBRYO के डेवलपमेंट में मैंने आपको बताया था कि EMBRYO का डेवलपमेंट हमेशा कहां पे होगा, माइक्रोपाइलर एंड की तरफ होगा। यही पहली पॉइंट में लिखा है जहां पे जाइगोट सिचुएट करता है। तो जाइगोट ज्यादातर क्या करते हैं, जाइगोट ज्यादातर फॉर्म करते हैं जब थोड़ा बहुत एंडोस्पर्म वहां पे बन जाए। क्यों? क्योंकि एंडोस्पर्म नहीं होगा तो डेवलपिंग EMBRYO को न्यूट्रिशन प्रोवाइड कौन करता है, इसीलिए, इसीलिए एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट होना EMBRYO के डेवलपमेंट से जरूरी होता है, ठीक है। और मोनोकॉट और डाइकॉट, मोनोकॉट और डाइकॉट दोनों के सीड्स डिफर करते हैं, लेकिन एम्ब्रियोजेनी दोनों के अंदर क्या होती है, या एम्ब्रियोजेनी का मतलब अर्ली एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट दोनों के अंदर क्या होता है, सिमिलर होता है। तो यहां पे क्या होगा, यहां पे जाइगोट से प्रो एम्ब्रियो स्टेज आएगी, ग्लोबुलर स्टेज आएगी, हार्ट शेप स्टेज आएगी और मैच्योर EMBRYO की स्टेज आ जाती है। तो यहां पे देखिएगा ये एम्ब्रियो सेक था, इस एम्ब्रियो सेक में ये जाइगोट रहा, ये प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल थी जिसमें ये प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस मौजूद हुआ करता था, ठीक है। तो जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो सिनर्जिड्स क्या हो जाएंगे, डीजनरेट हो जाएंगे, एंटीपोडल सेल क्या हो जाएंगे, डीजनरेट हो जाएंगे। जो जाइगोट है जो माइक्रोपाइलर एंड की तरफ, जो माइक्रोपाइलर एंड की तरफ मौजूद था, ये क्या करेगा, ये जाइगोट डिवाइड करेगा, पहले दो सेल बनाएगा। मैंने आपको बताया था ऊपर वाली सेल को एपिकल सेल कह रहे थे, दूसरी वाली को बेसल सेल कह रहे थे। एपिकल सेल ने क्या किया, ट्रांसवर्स डिवीजन करके, ट्रांसवर्स डिवीजन करके किसकी फॉर्मेशन कराई थी, इस सस्पेंसर नाम के पार्ट की फॉर्मेशन कराई थी। तो अर्ली स्टेज जो थी उसे ग्लोबुलर एम्ब्रियो स्टेज कही थी, फिर उसके बाद में हार्ट शेप एम्ब्रियो आया था और लेटर ऑन क्या हुआ था, डिवीजन होने की वजह से एक मैच्योर एम्ब्रियो वाली स्टेज आ गई थी।
ये बात मैंने आपको पहले ही पढ़ाई थी। अब अगली बात यहाँ पे ये है कि अगर हम लोग एम्ब्रियो के स्ट्रक्चर की बात करें, डाइकॉट और मोनोकॉट एम्ब्रियो के स्ट्रक्चर की बात करें, तो यहाँ पे सबसे पहले डाइकॉट एम्ब्रियो में देखिएगा तो यहाँ पे आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, दो कॉटिलेडॉन देखने के लिए मिलेंगे, एम्ब्रियोनल एक्सिस देखने को मिलेगा। एम्ब्रियोनल एक्सिस में ऊपर वाला पार्ट टर्मिनेट कर रहा है किसमें, प्लीम्यूल में, और नीचे वाला पार्ट किसमें टर्मिनेट कर रहा है, रेडिकल में। रेडिकल को प्रोटेक्ट कौन कर रहा है, रूट कैप। और यहाँ पे जो लेवल ऑफ कॉटिलेडॉन से नीचे वाला हिस्सा है उसे हम लोग हाइपोकोटाइल कह रहे हैं। एम्ब्रियोनल एक्सिस में जो प्लीम्यूल वाला पार्ट है या कॉटिलेडॉन वाला पार्ट है उससे नीचे वाला पार्ट हाइपोकोटाइल, ऊपर वाला पार्ट एपिकोटाइल है। तो यहाँ पे किसी डाइकॉट एम्ब्रियो में क्या मिलेगा, एम्ब्रियोनल एक्सिस और दो कॉटिलेडॉन। तो पोर्शन जो एम्ब्रियोनल एक्सिस का कॉटिलेडॉन के लेवल से ऊपर है उसे क्या कह रहे हैं, एपिकोटाइल, और वो टर्मिनेट कर रहा है किसमें, प्लीम्यूल वाले पार्ट में। और जो सिलेंड्रिकल पोर्शन है जो लेवल ऑफ कॉटिलेडॉन से नीचे है उसे हम क्या कह रहे हैं, हाइपोकोटाइल, जो टर्मिनेट कर रहा है किसके साथ में, रेडिकल के साथ में। और रेडिकल क्या आगे बनाएगा बेटा, ये रूट की फॉर्मेशन कराएगा। और रूट टिप को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे क्या मौजूद होती है, रूट कैप होती है। मैं पहले भी आपको बता चुका हूं। अब बात कर लेते हैं मोनोकॉट एम्ब्रियो के स्ट्रक्चर के बारे में। तो देखिए मोनोकॉट के अंदर सिंगल कॉटिलेडॉन होगा और ग्रास फैमिली के अंदर ये जो इकलौता कॉटिलेडॉन होता है, ध्यान से समझना मेरी बात, ग्रास फैमिली में जो इकलौता कॉटिलेडॉन होता है उसे हम क्या कहेंगे, स्क्यूटेलम कहेंगे। और दूसरी बात यहां पे यह है कि जो लोअर एंड होता है एम्ब्रियोनल एक्सिस से, वहां पे रेडिकल मौजूद होता है और रूट कैप मौजूद होती है, और ये रेडिकल और रूट कैप को प्रोटेक्ट करता है कौन, कोलियोराइजा। कोलियोराइजा क्या है, अनडिफरेंशिएटेड सीट होती है सेल की। और बेटा एम्ब्रियोनल एक्सिस का जो अटैचमेंट ऑफ कॉटिलिडॉन से ऊपर होता हो उसे हम क्या कहेंगे, एपिकोटाइल। और एपिकोटाइल में क्या होगा, शूट एपेक्स या शूट टिप मौजूद होगी या प्लीम्यूल मौजूद होगा, जिसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक पार्ट होगा जिसे हम लोग कोलियोप्टाइल कहेंगे। और उस शूट एपेक्स में लीफ प्रिमोडिया, लीफ प्रिमोडिया का मतलब क्या है, अनडेवलप्ड लीव्स होती हैं जो आगे चल के आगे चल के लीफ की फॉर्मेशन कराएंगी। तो ये एक हॉलो फोलियर सा स्ट्रक्चर है जो आग, किसको प्रोटेक्ट करने का काम करेगा, शूट एपेक्स को प्रोटेक्ट करेगा। और यहाँ पे कोलियोराइजा किसे प्रोटेक्ट करेगा, रेडिकल और रूट कैप को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। और यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं किया गया एपिब्लास्ट के बारे में, लेकिन मैंने आपको बताया था कि एपिब्लास्ट बेसिकली क्या होगा, ये रेमनांट है दूसरे वाले कॉटिलेडॉन का, मतलब जो दूसरा कॉटिलेडॉन यहाँ पे होता वो कंप्लीटली डिजनरेट ना हो पाके ये एक फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर की फॉर्म में यहाँ पे मौजूद है जिसे हम एपिब्लास्ट कह रहे हैं।